आधियों, गुरुदेव ने विश्व भारति की स्थापना सिर्फ पढ़ाई के कैंद्र के रूप में नहीं की थी, वो इसे seat of learning, सिखने के लिए पवित्र स्थान के तौर पर देखते थे, पढ़ाई और सिखना दोनों के बीच का जो भेद है, उसे गुरुदेव के सिर्फ एक वाक्ते से समझा जा सकता है, उन्होंने कहा था, मुझे याद नहीं है कि मुझे क्या पढ़ाया गया था, मुझे सिर्फ वही याद है, जो मैंने सीखा है, इसे और विस्तार देते हुए, गुरुदेव टैगोर ने कहा था, सबसे बड़ी सिख्षा वही है, जो हमें न सिर्फ जानकारी दे, बल्कि हमें सब के साथ जीना सिखाए, उनका पूरी दुनिया के लिए संदेश था, कि हमें नौलेज को एरियाज में, लिमीट्स में, बांधने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, उन्होंने यजुरुद के मंत्र को, विश्व भारति का मंत्र बनाया, जहां पूरा विश्व एक नीड बन जाए, गोंसला बन जाए, वो स्थान जहां नीत नए अनुसंदान हो, वो स्थान जहां सब सांथ मिलकर आगे बड़े, और जैसे अभी हमारे शिक्षा मंत्री विस्तार से कह रहे थे, गुरुदेव कहते थे, चित्तो जेथा भयव सुन्नो, उच्चो जेथा शीर, ग्यान जेथा मुक्तो, यानि हम एक ऐसी व्यवस्था खड़ी करे, जहां हमारे मन में कोई डर ना हो, हमारा सर उंचा हो, और ज्ञान बंदनों से मुक्त हो, आज देश राष्ट्रिय सिख्षानिती के माध्यम से, इस उद्देश को पुरा करने का भी प्रयास कर रहा है, इस शिख्षानिती को लागू करने में विश्व भारती की बड़ी भूमी का है, आपके पास सो वर्ष का अनुबव है, विद्वत्ता है, दिशा है, दर्शन है, और गुरुदेव का आशिरवात तो है ही है, जितने जादा सिख्षा संस्तानों से विश्व भारती का इस बारे में समबाद होगा, अन्य संस्ताओं की भी समझ बड़ेगी, उन्हें आसानी होगी.